तो आदाब, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और एक बार फिर कहानी का वही सिलसिला। पिछले दो दिनों से किसी दूसरी जगह पे, सच कहूँ तो मेरे दो घर हैं, एक घर गांव में है, एक घर शहर में है। और जब मैं शहर में शिफ्ट होता हूँ, किसी काम से आना पड़ता है, घर की जिम्मेदारी होती है, तो शिफ्ट होने के बाद कई सारी चीज़ें अस्त व्यस्त होती हैं। चूँकि जब गांव में रहता हूँ तो वहाँ नॉइज़ कम रहता है, स्टूडियो अपना खुद का रहता है, वहाँ पे ज़्यादा लोगों की प्रेजेंस नहीं होती है। इसके विपरीत जब शहर आता हूँ तो कई सारे गाड़ी, कई सारे आवाज़ें इधर उधर की भी आती रहती हैं, नीचे ऑफिस चलता रहता है, उसमें जो केस स्टडी वगैरह होती है वो सारी चीज़ें होती रहती हैं। जो भी चर्चित मुकदमे, चर्चित मामले होते हैं उस पर लोग विचार विमर्श करते रहते हैं। जहाँ तक मेरा काम होता है मैं जाके उसमें सुनता हूँ, जब मेरा काम हो जाता है तो फिर आता हूँ ऊपर। बाकी घर परिवार की भी कुछ जिम्मेदारी होती है, उसको भी निभाना होता है, आप भी इस चीज़ को जानते हैं। तो अब सीधा चलते हैं आज की इस कहानी के ऊपर। आज की जो कहानी है, आमतौर पे मैंने आपको न जाने कितने serial killer की कहानियाँ सुनाई। कई serial killer ऐसे थे जो महज आठ से दस साल के थे, उन्हें भारत के सबसे कम उम्र के serial killer होने का भी तमगा हासिल हुआ। कई serial killer ऐसे थे जिनकी वजह से एक तरह से सरकार गिरते गिरते बची, लोगों में दहशत मची, लोग घर से निकलना छोड़ दिए। कई serial killer ऐसे थे जिनकी वजह से लड़कियां सेफ नहीं थी, लड़कियों को रेप करते थे, उनको मारते थे। कई ऐसे हुए जो मारने के बाद इंसानों को खा जाते थे। लेकिन आज के जिस serial killer की बात मैं करने वाला हूँ, आज जिस serial killer की कहानी आपके सामने रखूँगा, ये serial killer अपने आप में इतना अजीब था, ख़ास तौर पे जब इसकी उम्र की बात आती है तो इसने जो कुछ किया, इसका काम इसकी उम्र के बीच में इस तरह का अंतर आता है कि आदमी अपने आप में सोचने को मजबूर हो जाता है कि कोई आदमी, कोई बच्चा, एक सत्रह अट्ठारह साल का लड़का जिस जो नया नया दुनिया देखना शुरू करता है, इसी सत्रह अट्ठारह सालों में उसने कुछ ऐसा काम किया, इतने लोगों को मार दिया कि एक पूरे शहर में लॉकडाउन लगाना पड़ता है इसी सत्रह साल के बच्चे के लिए कि अगर कोई भी अपने घर से बाहर निकलेगा, पूरी पुलिस प्रशासन लगती है, बड़े से बड़े जासूस लगते हैं, एक तरह से आर्मी भी लग जाती है। उसके बाद भी लोगों को यही लगता है कि अगर हम लोग निकलेंगे, आमतौर पे ये बात लोगों को लगनी चाहिए थी, लेकिन ये बात पुलिस प्रशासन को लग जाती है कि चाहे जितनी पुलिस हम लगा लेंगे, लेकिन पूरे शहर में अगर कोई भी बाहर निकलेगा तो बहुत कम चांसेस हैं कोई जिंदा लौट के घर वापस आए। तो अब सोच के देखिए कि serial killer कैसा रहा होगा। तो अब सीधा चलते हैं आज की इस कहानी के ऊपर। तो इस कहानी की शुरुआत होती है साल दो हज़ार दो के अक्टूबर महीने में। कहानी अमेरिका के वाशिंगटन डीसी शहर की है। आप लोगों में से कई लोगों ने नाम सुना होगा, लगभग लगभग सारे लोगों ने नाम सुना होगा।
एक साल पहले या फिर कहें तो कुछ महीनों पहले ही नाइन इलेवन की घटना हुई थी अमेरिका में। इस वजह से वायलेंस ये सारी चीज़ें अमेरिका के नज़र में आई थी, वहाँ के लोगों के लिए वायलेंस, क्राइम, ये सारी चीज़ें इस कदर लोगों ने बड़े पैमाने पे देखी थी। घटना बीतती है, बीतने के बाद लोग जैसे तैसे इस घटना से उभरते हैं और जैसे ही छः महीने सात महीने बीतते हैं, अक्टूबर का महीना आता है। अक्टूबर महीने की ग्यारह तारीख को, माफ़ कीजिएगा दो तारीख को, एक आदमी जिसका नाम था जेम्स मार्टिन अपनी फैमिली के साथ बाहर निकला हुआ था। उसकी बीबी थी, उसकी एक ग्यारह साल की बेटी थी। कार से जाता है, जाने के बाद एक शॉप पे रुकता है, रुकने के बाद कुछ सामान वगैरह लेने के लिए उतरता है। उतर के जैसे ही वो कार से लौटने लगता है, अपनी दुकान से लौटता है, अपनी कार में बैठता है, तभी एक चीज़ जिसके बारे में उस समय ना उस आदमी को पता थी, ना गाड़ी में बाकी जो उसकी फैमिली बैठी थी उसको कुछ पता थी, वो चीज़ आती है। चीज़ आने के बाद उस आदमी की खोपड़ी के आर पार होती है। खोपड़ी में एक छेद बनता है। छेद बनने के बाद चूँकि खोपड़ी में ऐसा कुछ हुआ था तो आदमी ऑन द स्पॉट मरता है। अब परिवार वाले इससे पहले कुछ समझ पाते कि क्या हुआ, क्या चीज़ सर में लगी, किस तरह का खून निकल रहा, किस तरह का दिमाग में छेद बन गया, ये सारी चीज़ें सोचने समझने से पहले ही आदमी मर चुका था। अब पुलिस वाले जब ये बात सुनते हैं, जब इस बात की जानकारी पुलिस वालों को होती है, पुलिस वाले मौके पे भाग के पहुंचते हैं, उस बॉडी को कब्ज़े में लेते हैं। कब्ज़े में लेने के बाद जब जांच पड़ताल करते हैं, बॉडी को ठीक से चेक करते हैं, तो पता चलता है कि इस आदमी को किसी ने गोली मारी है और गोली इतनी दूर से आई थी कि ना कहीं आसपास किसी ने भी उस शूटर को देखा, और गोली भी ऐसी अजीब थी कि ऐसी गोली शायद ही आसपास के इलाकों में किसी ने देखी हो। उन पुलिस वालों के लिए भी ये गोली अपने आप में एक नई गोली थी। अब गोली ऐसी थी कि कांच को तोड़ती है, कांच में एक छेद करती है, उसके बाद सर के आर पार जाती है, पीछे सीट में जाके फंस जाती है। गोली को कब्जे में लेते हैं और पुलिस वाले इस गोली के आधार पे जांच पड़ताल शुरू करते हैं कि अब गोली के खोल को पकड़ना है, उसके बाद गन को पकड़ना है। जब गन मिल जाएगी तो गन चलाने वाला मिल जाएगा। इसीलिए अब आसपास के सारे इलाकों में आमतौर पे जो एक लोकल बंदूक की रेंज होती है कई मीटरों तक, उस गोली के खोल को, उस गोली के कवर को खोजते हैं पुलिस वाले, लेकिन पूरे प्रयास में उस गोली की कोई कवर नहीं मिलती। सबसे मदद मांगी जाती है, आसपास के लोग जो उस इलाके में मौजूद थे उनसे कहा जाता है कि अगर इस गोली की खोल कहीं गिरी मिले तो आप प्लीज़ थाने में लाइए, सबमिट कीजिए, आपको उचित इनाम दिया जाएगा। क्योंकि एक शांत शहर में जहां कुछ साल कुछ महीनों पहले एक आतंकी हमला हुआ है, कुछ टाइम बाद अचानक से इस तरह से एक आदमी को गोली लगना, कातिल कौन है इस बात का कुछ पता नहीं, तो पुलिस वालों में एक तरह से हड़कंप मची हुई थी। पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहते हैं, छानबीन करते रहते हैं, और आपको लगने वाला होगा कि मैं कहूँगा कि जैसे इस घटना के कुछ दिन बीतते हैं तो आप यहाँ पे गलत हैं, क्योंकि जैसे इस घटना के कुछ घंटे बीतते हैं, दो तारीख की शाम को ये वाक़या होता है, तीन तारीख की सुबह सुबह एक महिला कॉल करती है पुलिस को और कॉल करने के बाद कहती है, लगभग आठ साढ़े आठ का वक्त था, कि जो मेरे पड़ोसी हैं सनी, और अचानक से मैं देखती हूँ कि घास काटते हुए अचानक से वो गिर चुके हैं, उनकी बॉडी से खून गिर रहा है और मुझे लगता है कि अचानक से उन्हें क्या हो गया, इस बात की कुछ खबर नहीं है, मुझे लगता है कि उनके साथ कुछ अनहोनी हुई है। पुलिस वाले जब ये कॉल सुनते हैं कि एक आदमी घास काटते काटते उसके शरीर से खून गिरने लगा, वो मर गया, तो ये बात सुनने के बाद पुलिस वाले फ़ौरन अपनी गाड़ी को उठाते हैं, गाड़ी में सारे लोग सवार होते हैं, सवार होके उसके बताए एड्रेस पे, जो कि एसएस सेक्टर का मामला था, एसएस सेक्टर पे जाते हैं। जाने के बाद उस बॉडी को कब्जे में लेते हैं। तब तक आसपास के लोगों की भीड़ मची हुई थी, सबको हटाते हैं और लाश के पास पहुंचते हैं और जैसे ही लाश को चेक करते हैं तो पता चलता है कि कोई गोली उस आदमी के सीने में लगी हुई थी, गोली सीने को चीर के आर पार निकल चुकी थी और इतना ज़्यादा खून बहता है कि वो आदमी वहीं मर चुका था। अब आप सोच के देखिए कि कुछ ही घंटों में ये दूसरा मामला था जहां एक आदमी किसी को गोली मारता है, मारने के बाद ना गोली का पता चलता है, ना गोली का कवर मिलता है, ना शूटर मिलता है, ना किसने मारा, ना पर्पज़ मिलता है। पुलिस वाले छानबीन करते रहते हैं, जांच पड़ताल करते रहते हैं और जैसे ही एक घंटा और बीतता है, एक तीसरा फ़ोन आता है एक पेट्रोल पंप से। दरअसल पेट्रोल पंप वाला बताता है कि उसके पेट्रोल पंप पे एक प्रेम कुमार, जो कि अपने हिंदुस्तान का था, प्रेम कुमार आता है, आने के बाद तेल वगैरह भरवाता है, चूँकि वो टैक्सी ड्राइवर था, टैक्सी चला के अपना जीवन यापन करता है। जैसे ही वो तेल भरा के थोड़ा सा आगे जाता है, एक गोली आती है, उसके सर को चीरते हुए आर पार जाती है और Prem Kumar on the spot मर जाता है। अब आठ बजे एक आदमी को गोली लगी थी, कुछ घंटों पहले एक दूसरे आदमी को गोली लगी थी और एक तीसरा मामला था जो पुलिस के सामने आ चुका था। अब पुलिस वालों में एक तरह से हड़कंप मचती है, निचले पायदान से लेके ऊपरी पायदान तक सारे लोग हिलते हैं कि कौन है जो कुछ ही घंटों में तीन लोगों को गोली मार चुका है, इन तीनों से क्या दुश्मनी है, क्यों मार रहा है, ये सारी चीज़ें अब पुलिस वालों के साथ साथ बाकी लोग भी अब सोच रहे थे। अब जैसे ही इस घटना को एक घंटा और बीतता है, साढ़े दस बजे का वक्त था, हल्की फुल्की धूप निकली थी। एक महिला जिसका नाम सारा था, तीस पैंतीस साल उम्र थी, एक बेंच पे बैठती है सड़क के किनारे और बैठने के बाद एक अखबार को पढ़ती है और जैसे ही वो अखबार पढ़ रही थी, एक गोली उसके अखबार को चीरते हुए उसके सीने में आ धंसती है और सीने के पार निकल जाती है। तुरंत ऑन द स्पॉट वो गिरती है, गिरने के बाद मरती है।
आसपास के लोकल लोग देखते हैं, तुरंत पुलिस को फ़ोन जाता है, पुलिस आती है, इस लाश को भी चेक करती है तो सेम तरीके से इसे भी गोली मारी गई थी। अब यानी चार घंटों के अंदर तीन लोगों को गोली मारी जा चुकी थी और पाँच छः घंटे पहले एक और को गोली मारी जा चुकी थी। पुलिस वाले आमतौर पे जो बड़ी मुस्तैदी से काम कर रहे थे उस शहर की, अब उन्हें खुद समझ में नहीं आ रहा था कब इस मामले में किया तो किया क्या जाए। सारी एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं, सारे कैमरे वगैरह जो भी थे उनको खंगालने की कोशिश करते, लेकिन कहीं से भी उन्हें कुछ संदिग्ध नहीं मिलता। और सबसे बड़ा सवाल पुलिस वालों के लिए अभी भी यही था कि ये गोली आ कहाँ से रही है, ये गोली किस बंदूक की है और कैसे कोई इतनी सफाई से मार रहा है कि ना किसी ने गोली की आवाज़ सुनी, न किसी ने गोली मारने वालों को देखे, ना ही किसी के पास इस मारने वाले के बारे में कोई जानकारी है और ना ही मरने वालों के पास मरने का कोई रीज़न, क्योंकि अगर कत्ल होता है तो कत्ल का एक मोटिव होना चाहिए। पुलिस वाले छानबीन करते रहते हैं, जांच पड़ताल करते रहते हैं। तभी अचानक से एक लोरी नाम की महिला अपने बच्चे के साथ कहीं जा रही थी, अचानक से उसको भी ऐसे ही सेम तरीके से गोली मार दी जाती है। और ये सारी घटनाएं जो मैं आपको अभी तक बता रहा हूँ, ये सारी घटना तीन अक्टूबर साल 2012 की है। 25 किलोमीटर का वो शहर था और इसी 25 किलोमीटर के शहर के इलाके में पांच लोगों को गोली मारी जा चुकी थी। पुलिस वाले यहाँ भी पहुँचते हैं और इससे पहले कि पुलिस वाले पहुँचते एक छठा फ़ोन आता है और ये छठा फ़ोन एक पास्कल नाम के दुकान से आता है। पास्कल एक कारपेंटर था, अपनी दुकान पे लकड़ी वगैरह के सामान बनाता और उनको बेचता था। चार साढ़े चार का वक्त था, शाम के वक्त में जैसे ही आदमी अपनी दुकान पे बैठा था, अचानक से एक गोली आती है, इसको लगती है और ये कुर्सी पे पड़े पड़े ही खून बहने की वजह से मर जाता है। यानी पाँच छः घंटों में छः कत्ल हो चुके थे। अब पुलिस वालों की हवा खराब होती है। पुलिस वाले इस मामले को सुलझाने के लिए आसपास के जितने भी स्नाइपर एक्सपर्ट थे, जो ऐसे लॉन्ग रेंज की गन के बारे में जानकार थे, चाहे वो पुलिस महकमे के लोग थे, चाहे वो मिलिट्री के लोग थे, चाहे लोकल जासूस थे, उन सबको पुलिस वाले बुलाते हैं और पूरा वाकया समझाते हैं। और ज़्यादा समझाने की ज़रूरत भी नहीं थी, चूँकि पूरा मामला जंगल की आग की तरह पूरे शहर में फैल चुका था। सारे स्नाइपर आते हैं और जब सारी चीज़ों को बारीकी से जांच पड़ताल करते हैं, गोली की रेंज को चेक करते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंट को चेक करते हैं, तो सारी चीज़ें चेक करने के बाद तीन चार कंक्लूजन सारे स्नाइपर मिलकर बताते हैं। पहला कंक्लूजन स्नाइपर्स ये देते हैं कि आसपास कोई जंगल नहीं है, आसपास कोई बिल्डिंग नहीं है, यानी जो भी है ये कहीं आसपास के छोटे मोटे घर से या फिर किसी पैरेलल जगह से ही ये निशाना साध रहा है।
दूसरा कंक्लूजन ये देते हैं कि जो गोली लगी है, ये गोली कहीं बहुत ऊपर से नहीं आई है, ना ही कहीं बहुत नीचे से आई है। गोली अर्थ के पैरेलली आई है, बॉडी के अंदर लगी है, यानी जिसने भी गोली चलाई है उसके गन की अर्थ से दूरी महज तीन से चार फीट ऊपर है, यानी ये किसी गाड़ी से चला सकता है, किसी घर की खिड़की से चला सकता है। और तीसरा कंक्लूजन इसने ये दिया कि चूंकि गोली की आवाज़ किसी ने नहीं सुनी, गोली आते हुए किसी ने नहीं देखी, अब ये कहना भी बेवकूफ़ी होगी, लेकिन उस टाइम पे जो तर्क दिया उसने कि ना किसी ने गोली आते हुए देखी कि गोली किस डायरेक्शन से आ रही है, ना गोली की किसी ने आवाज़ सुनी, इसके एक ही मतलब है कि या तो गोली की बंदूक पे साइलेंसर लगा है और साथ-साथ गोली की जो बंदूक है वो कहीं बहुत दूर से चलाई जा रही है, और ऐसी बंदूक सिर्फ स्नाइपर हो सकती है, वो भी बहुत अव्वल दर्जे की। और जिस हिसाब से गोली मारी गई है, मारने वाला बहुत बड़ा निशानेबाज है, बहुत बड़ा प्रोफेशनल शूटर है और इसे पकड़ना बड़ा मुश्किल होगा। अब ये सारे कंक्लूजन जब पुलिस वाले सुनते हैं तो सबसे पहले पुलिस वालों को लगता है कि अगर हम पकड़ नहीं सकते तो कम से कम जो लोग हैं उनकी सुरक्षा ही कर ली जाए। लिहाजा पूरे शहर में एक तरह से लॉकडाउन लगाया जाता है। सबको कहा जाता है कि आप शहर से बाहर ना निकलिए, आप घर से भी बाहर ना निकलिए, अगर निकलते हैं तो अपने जान के, अपने माल की जिम्मेदार आप खुद हैं, क्योंकि हम खुद परेशान हैं कि ये कातिल कौन है, इसे कैसे पकड़ा जाए, कहाँ से ये गोली चला रहा है, क्यों चला रहा है, ये सारी चीज़ें भी हमें नहीं पता। इसलिए आप लोगों से अपील है कि आप लोग अपने घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और पुलिस को अपना काम करने दीजिए। पुलिस वालों की ये बात सारे लोग मान जाते हैं, चूँकि सारे लोगों के अंदर दहशत हो चुकी थी कि कौन सी गोली किसको आगे लग जाए, कुछ पता नहीं था। क्योंकि 25 किलोमीटर कितना बड़ा इलाका है आप खुद सोच सकते हैं। एक छोटे से इलाके में दो दिनों के अंदर सात आठ लोगों को इस तरह से मारा गया था। पुलिस वाले तमाम प्रकार की कोशिशें करते हैं कि इन सात आठ लोगों में कोई लिंक मिल जाए कि शायद इनका कोई कॉमन दुश्मन हो या फिर कॉमन फ्रेंड हो या फिर कोई भी एक चीज़ कॉमन मिल जाए। लेकिन पुलिस वाले चाहे जितनी कोशिशें कर रहे थे, ना कोई कॉमन फ्रेंड था, ना कोई कॉमन मोटिव था। इवन सारे लोग अलग अलग जगहों से थे, कोई इंडिया का था, कोई वहाँ का लोकल था, कोई किसी दूसरे शहर से आके यहाँ रह रहा था। तो जब कोई चीज़ कॉमन ही नहीं मिली तो मारने का रीज़न भी कैसे कॉमन मान लेती पुलिस। पुलिस वाले सारी छानबीन करते रहते हैं, जांच पड़ताल करते रहते हैं। एक डिटेक्टिव जिसका नाम था वारेन, वारने, वारने की मदद लेते हैं और वारने से कहते हैं कि पुलिस वाले हार चुके हैं, अब आप इस मामले को सुलझाइए। वारने भी आता है, सारी चीज़ों को जांच पड़ताल करता है, छानबीन करता है और लास्ट में एक कंक्लूजन देता है। चूँकि कुछ महीनों पहले ही नाइन इलेवन की घटना हुई थी, लिहाजा वारने को लगता है कि ये घटना भी किसी अलकायदा के कार्यकर्ता की है, किसी ऐसे बंदे की है या किसी ऐसे आतंकी की है जो अलकायदा से जुड़ा है और वो इस तरीके से लोगों को मार के अपना मिशन पूरा कर रहा है। अब ये सारे कंक्लूजन, ये सारी चीज़ें पुलिस वाले, जासूस, ये सारे लोग बना ही रहे थे कि इसी बीच दो और लोगों की हत्या हो जाती है। दोनों लोग कहीं जा रहे थे, अचानक से कोई गोली आती है, उनके सीने को चीरते हुए निकल जाती है, दोनों लोग गिरते हैं, गिरने के बाद खून बहने की वजह से उनकी मौत हो जाती है। यानी टोटल दस लोग मर चुके थे। दस लोग मरते हैं, दस लोगों के मरने के बाद एक दिन और बीतता है। आपको लग रहा होगा कि ये कोई बहुत बड़े टाइम की बात है, आप सोच के देखिए कि दस लोग मात्र तीन दिनों के अंदर मरे थे। चौथा दिन आता है, चौथे दिन पुलिस वाले अपने सारे तामझाम को तैयार करते हैं, पूरे इलाके की घेराबंदी करते हैं, चप्पे चप्पे पे नज़र रखते हैं। पुलिस वालों को लगता है कि हम हर एक गाड़ी पे, हर एक चीज़ पे नज़र रखेंगे और जैसे ही गोली चलेगी कोई वहाँ से भागेगा, हम उसे पकड़ लेंगे। पुलिस वाले इस इलाके में 25 किलोमीटर के अंदर घेराबंदी करते रहते हैं। तभी एक दूसरा फ़ोन वर्जीनिया से आ जाता है, जहाँ पे एक महिला एक पार्क में बैठी थी। बैठने के बाद अचानक से उसे गोली लगती है, लेकिन इस महिला की किस्मत इतनी अच्छी थी कि गोली जो है किसी सेंसिटिव पार्ट पे नहीं लगती, पसलियों के बीच से निकल जाती है। महिला हॉस्पिटल जाती है, हॉस्पिटल जाने के बाद डॉक्टर इसे टाइम पे इलाज करते हैं, ये महिला बच जाती है। और ये पहली ऐसी महिला थी जो इस अटैक से सर्वाइव कर चुकी थी। अब पुलिस वाले, आसपास के सारे लोग तमाम प्रकार के कयास लगा रहे थे। पुलिस वाले लोगों से अपील कर रहे थे कि आप घर में बैठे रहें। तो इसी बीच कुछ गार्जियन, अब आप उन्हें बेवकूफ़ कहेंगे, बुद्धिमान कहेंगे, ये लोग आते हैं पुलिस से ये अनुरोध करते हैं कि जितने भी लोग मारे गए हैं ये लोग एडल्ट थे, ये बड़े थे और अभी तक कोई भी हमला बच्चों पे नहीं हुआ, लिहाजा आप स्कूल वगैरह जाने की अनुमति दे दें। क्योंकि बच्चों पे कोई हमला नहीं हो रहा तो बच्चे जाएं, अपनी पढ़ाई करें, सारी चीज़ें करें। पुलिस वालों की भी मती मारी गई थी, पुलिस वाले ये बात मान जाते हैं। और इसी बीच सात अक्टूबर को स्कूल जाने की परमिशन मिलती है और एक इजराइन इजराइन ब्राउन नाम का लड़का, लगभग तेरह साल उम्र थी, अपनी बस पे चढ़ता है, टॉफ़ी खाते हुए जाता है। जब बस के अटेंडर उसे देखते हैं तो देखने के बाद कहते हैं कि तुम बस से नहीं जा सकते क्योंकि तुमने रूल तोड़ा है, क्योंकि कई स्कूलों में ऐसा होता है कि आप कुछ खाते हुए स्कूल की बस में नहीं जा सकते, लिहाजा आप घर जाइए। जाने के बाद आपका कोई सगा संबंधी हो तो आप उससे कहिए, आप उसको, वो आपको छोड़ेगा, लेकिन आपको बस से नहीं जाना है। अब ये बात वो बच्चा सुनता है, सुनने के बाद रोता रोता अपनी बुआ के पास आता है। बुआ पास के एक हॉस्पिटल में नर्स थी। बुआ से कहता है कि बुआ मेरे साथ ऐसा हुआ, मुझे स्कूल से निकाला गया, बस से उतार दिया गया। बुआ कहती है कि ठीक, कोई बात नहीं, मैं तुम्हें छोड़ दूंगी।
बुआ इतना कहती है, उसके बाद अपना सामान वगैरह पैक करती है हॉस्पिटल जाने के लिए और साथ ही इसको लेके जैसे ही निकलती है, तभी अचानक से एक गोली इस तेरह साल के बच्चे को आके लगती है। बुआ देखती है कि बच्चे को गोली लग गई है, क्योंकि बुआ नर्स थी, सारी जानकारी उसे थी। बुआ न शोर शराबा करती है न कुछ करती है, फ़ौरन इस बच्चे को लेके हॉस्पिटल जाती है। जाने के बाद टाइम से इसका इलाज करती है और ये बच्चा भी अपनी अच्छी किस्मत की वजह से बच जाता है। अब बच्चों पे भी जब हमला होने लगा तो पुलिस वाले सारे जासूस अपना हाथ अब खड़ा कर देते हैं और लोगों से कहते हैं कि एक हेल्पलाइन नंबर है, अगर आपको कोई संदिग्ध दिखे तो आप खुद हमारी मदद कीजिए, चूँकि हमारे बस का नहीं है कि इस मामले को हम सुलझा सकें। पुलिस वाले सारे जासूस अपना हाथ खड़ा करते हैं, नंबर भी जारी करते हैं, लेकिन नंबर जारी करने के बाद चूँकि सारे लोग अब घर में बंद थे, लॉकडाउन लगा हुआ था, तो सारे लोग उस लॉकडाउन में इसी नंबर पे कॉल करके प्रैंक करने लगते हैं। कोई कहता है कि मैं खुद स्नाइपर वाला हूँ, कोई कहता कि मैंने स्नाइपर वाले को देखा है, कोई कहता कि मैं कत्ल करने जा रहा हूँ और कोई कहता कि मेरे घर में कत्ल हो गया। दो तीन दिनों के अंदर ही लगभग दस लाख से ज़्यादा फ़ोन आ चुके थे। बार बार प्रैंक करते, बार बार सारी चीज़ें करते। पुलिस वाले बेचारे इधर से उधर भटकते, लेकिन न कुछ सही चीज़, सही जानकारी कहीं से मिलती। लिहाजा पुलिस वाले भी थक हार के वापस आते हैं और जब सारे प्रयास पुलिस वाले कर लेते हैं और उनसे मामला सॉल्व नहीं होता, कत्ल भी होते जा रहे थे, लगातार हो रहे थे, कहीं से भी कोई गोली आती किसी को चीरते हुए उसकी जान ले लेती, तो पुलिस वाले फ़ौरन जाते हैं और जाने के बाद थक हार कर एफ बी आई की मदद लेते हैं। अब इस मामले में एफ बी आई पड़ती है और जैसे ही एफ बी आई अपना पहला कदम इस मामले में रखती है, तुरंत ही एफ बी आई सबसे पहले दो लाख डॉलर, दो लाख डॉलर का इनाम घोषित करती है इस आदमी के बारे में बताने वालों को या फिर इस आदमी से रिलेटेड कोई जानकारी देने वाले के लिए दो लाख डॉलर का इनाम घोषित करती है। अब दो लाख डॉलर की जब बात आती है तो इस मामले में भी अलग-अलग लोग प्रैंक करते हैं, कोई कुछ कहता, कोई कुछ कहता, कोई अजीब सी जानकारी देता। और इसी बीच एक रॉबर्ट नाम का आदमी आता है, उन्नीस तारीख की ये बात है। रॉबर्ट नाम का आदमी आता है, आने के बाद कहता है कि साहब मुझे लगता है कि मेरा एक दोस्त था मोहम्मद, और मुझे लगता है कि यही मोहम्मद है जो इन सारे मामलों के पीछे है। अब एफ बी आई पुलिस वाले जब ये बात सुनते हैं तो कहते हैं कि अच्छा तुम इतने दावे से कैसे कह सकते हो। एफ बी आई भी काफ़ी प्रैंक चीज़ों से परेशान हो चुकी थी। कई लोग प्रैंक कॉल कर रहे थे, प्रैंक कर रहे थे पुलिस वालों के साथ, एफ बी आई के साथ, गलत गलत जानकारी दे रहे थे, कुछ भी बता दे रहे थे। लिहाजा पुलिस वाले और एफ बी आई वाले कहते हैं कि अच्छा आपको इतनी ज़्यादा यकीन से आप कैसे कह सकते हैं कि इस कत्ल के पीछे आपका दोस्त मोहम्मद ही शामिल है।
जब ये सवाल वो आदमी सुनता है तो सुनने के बाद अपना तर्क देते हुए कहता है कि चूंकि दो रीज़न है, पहला तो हम और मोहम्मद यानी रॉबर्ट और मोहम्मद एफबीआई में और आर्मी में एक साथ काम कर चुके हैं, और दूसरा जिस बंदूक से गोली चल रही है वो एक हाई कैलिबर स्नाइपर है और इस स्नाइपर को चलाने में मोहम्मद को महारत हासिल थी। इतनी बड़ी ब्रेक थ्रू, इतनी बड़ी लीड पुलिस वालों और एफबीआई वालों के सामने थी, लेकिन इतने ज़्यादा प्रैंक हो चुके थे इनके साथ कि इस मामले को, इस जानकारी को एफबीआई वाले इग्नोर कर देते हैं, पुलिस वाले भी इग्नोर कर देते हैं और सारे क्राइम ऑफ सीन पे फिर से जाते हैं रिविजिट करने के लिए कि कहीं से कोई जानकारी मिल जाए, कोई क्लू मिल जाए। जांच करने के लिए, पड़ताल करने के लिए इधर पुलिस वाले, एफबीआई वाले क्राइम सीन पे जाते हैं कि अचानक से तीन और कत्ल हो जाते हैं। फिर से पुलिस वाले यहाँ भी जाते हैं, यहाँ भी जांच पड़ताल करते हैं। तो इस बार जांच पड़ताल में जिसका तीन तारीख को कत्ल हुआ था, जिस लड़की का जो बैठ के अखबार पढ़ रही थी सारा, वहीं पे इसको एक कार्ड मिलता है एफबीआई वालों को और इस कार्ड पे लिखा था, hey police officer call me God. और साथ ही ये बात भी लिखी हुई थी कि आप इस बारे में किसी को बताइएगा नहीं, किसी प्रेस में मत दीजिएगा कि मैंने आपको एक कार्ड दिया है। लेकिन गलती से ये बात लीक हो जाती है। लीक होने के बाद प्रेस वालों के पास पहुंच जाती है और अगले दिन पूरे अमेरिका के सारे अखबारों में ये बात फैल जाती है। अब ये बात फैलती है कि फिर से कत्लों का सिलसिला बढ़ने लगता है। एफबीआई वाले, पुलिस वाले, सारे लोग अब इस क्रिमिनल से बातचीत करने की कोशिश करते हैं, इससे मान मनोवल करने की कोशिश करते हैं कि तुम्हारे जो भी डिमांड है तुम बता दो, लेकिन ये कत्ल आम बंद कर दो। जगह जगह इश्तिहार देते हैं, सारी चीज़ें करते हैं। और इसी बीच एक और कत्ल होता है और उसी लाश के पास एक बैग मिलती है और उस बैग में एक नोट लिखा हुआ था और उस नोट पे उस कातिल ने सीधा सीधा अपनी डिमांड लिखते हुए कहा था कि अगले दिन दस तारीख को जो सामने रेस्टोरेंट दिख रहा है, दस बजे मैं इसमें फ़ोन करूंगा और फ़ोन करने के बाद अपनी डिमांड्स बताऊंगा। अब इसके बाद सारे पुलिस वाले, सारे न्यूज़ चैनल, सारे जो भी रिपोर्टर्स थे, चाहे एफबीआई के हों, चाहे वहाँ की सरकार के लोग हों, सारी जनता अगले दिन दस बजे का इंतज़ार करने लगती है, क्योंकि अब कुछ ऐसा वो सुनने वाले थे जिससे शायद ये कत्लेआम रुक सकता था। अगले दिन दस बजता है और टाइम के हिसाब से दस बजे ही उस रेस्टोरेंट की फ़ोन की घंटी बजती है। फ़ौरन जो सबसे अव्वल दर्जे का ऑफिसर था वो फ़ोन उठाता है। उठाने के बाद इंटरेक्ट करता है, अपना परिचय देता है और अपने बारे में बताता है और साथ ही सामने वाले के बारे में जब पूछता है तो सामने वाला कुछ कहता नहीं, बस अपनी डिमांड रखता है और कहता है कि मुझे दस मिलियन डॉलर चाहिए और अगर दस मिलियन डॉलर नहीं मिले तो अब तक तो आम जनता ही मर रही थी, लेकिन अब एफबीआई एजेंटों के बच्चे भी मरेंगे। अब पुलिस वालों और एफबीआई के लिए एकदम खुली धमकी, खुली चेतावनी थी।
अब पुलिस वाले मान मनोबल करते हैं और कहते हैं कि ठीक है, तुम्हारी जो भी डिमांड है वो पूरी हो जाएगी, लेकिन तुम कौन हो, तुम क्यों मार रहे हो, ये सारी चीज़ें भी तो बता दो। अब इस किलर की ओवर स्मार्टनेस कहें या फिर इसका ओवर कॉन्फिडेंस कहें, जब एफ बी आई वाले ये बात पूछते हैं तो बड़े घमंड में ये आदमी कहता है कि अगर मेरे बारे में जानना हो तो कुछ टाइम पहले अलबामा शहर में एक शूटिंग हुई थी। अगर आप कभी कहेंगे तो इस बारे में भी एक डिटेल्ड वीडियो आपको बना के दे दूंगा। दरअसल इस शूटिंग में कई लोग मारे गए थे, गन से ही भून के मारा गया था और उस कातिल के बारे में किसी को पता नहीं चल सका था। अब ये आदमी कहता है कि अगर मेरे बारे में जानना हो तो अलबामा शूटिंग के बारे में जाके research करो। अब ये बात जब डीसी की पुलिस और एफबीआई के लोग सुनते हैं तो फ़ौरन अलबामा की पुलिस से बात करते हैं कि क्या कुछ हुआ था। अलबामा की पुलिस कहती है कि इस मामले में ना हमें कोई लीड मिली, ना ही कोई हमें जानकारी मिली। सारे सबूत सारे गवाह के नाम पे हमारे पास एक गन की मैगजीन है। अब बीआई वाले फ़ौरन वहाँ पे जाते हैं, जाने के बाद उस गन की मैगजीन को लेते हैं कि शायद यहाँ से कुछ मिल जाए। तो उस मैगजीन को देखते ही एक बार फिर एफबीआई वाले चौंकते हैं, क्योंकि ये मैगजीन तो एक पिस्टल की थी। जो कत्ल हो रहे थे स्नाइपर से थे, जो मैगजीन मिली थी ये पिस्टल की थी। पुलिस वाले फिर परेशान होते हैं, एफबीआई वाले भी हैरान होते हैं कि अब इन दोनों में क्या लिंक है। बहरहाल एफबीआई वाले और फॉरेंसिक एक्सपर्ट इस मैगजीन की बाकायदा जांच करते हैं, बारीक से बारीक चीज़ को निकालते हैं। तो इस मैगजीन पे एक फिंगरप्रिंट मिलता है। फ़ौरन उस फिंगरप्रिंट को वहाँ से उठाते हैं। उठाने के बाद अपने डाटाबेस में जब चेक करते हैं तो ये फिंगरप्रिंट एक सत्रह साल के लड़के से मैच करता है और इस लड़के का नाम था लिवाइड। फिंगरप्रिंट मैच करता है। मैच करने के बाद फ़ौरन पुलिस वाले इसके बारे में पता करते हैं कि ये लिवाइड कौन है, क्योंकि पहली बार कोई नाम कोई चेहरा पुलिस वालों के पास था। पुलिस वाले फ़ौरन जाते हैं लिवाइड के बारे में पता करने। लिवाइड अपने घर पे नहीं मिलता, ना ही उसका कोई परमानेंट एड्रेस मिलता है। बस एक जानकारी मिलती है कि जो लिवाइड है अपने पिता के साथ, जिसका नाम मोहम्मद है, और आप ध्यान से देखिएगा कि ये वही मोहम्मद है जिसके बारे में कुछ दिन पहले रॉबर्ट आके बता रहा था, उसी मोहम्मद के साथ कहीं गया, तब से लौट के नहीं आया। पुलिस वाले इसके बाद रॉबर्ट से कांटेक्ट करते हैं, इसके बारे में, मोहम्मद के बारे में और लिवाइड के बारे में फिर से पूछताछ करते हैं। तब ये आदमी रॉबर्ट बताता है कि इनके पास एक कार है नीले कलर की और इसी कार में दिन भर घूमते रहते हैं। पुलिस वाले या बीआई वाले अब इस नीले कार के डिस्क्रिप्शन को जगह जगह सर्कुलेट करते हैं, वायरल करते हैं। साथ ही इनाम की घोषणा बढ़ा देते हैं कि जो भी इस नीली कार के बारे में बताएगा उसको उचित इनाम दिया जाएगा।
और ढेर सारे लालच देते हैं। एक दो दिन और बीतता है और अचानक से एक आदमी फ़ोन करता है और कहता है कि साहब, जो भी डिस्क्रिप्शन आपने बताया था इस नीली कार के बारे में, ये सारा डिस्क्रिप्शन इस कार से मैच कर रहा है जो इस वक्त मेरे सामने खड़ी है। पुलिस वाले जैसे ही ये बात सुनते हैं फ़ौरन उस जगह पे जाते हैं, उस कार को चारों तरफ से घेरते हैं और घेरने के बाद जैसे ही कार का दरवाज़ा खोलते हैं तो पुलिस वालों के सामने दो जैकपॉट पड़े थे। दरअसल उस कार में वो दोनों आदमी लेटे हुए थे और उनके कार में एक बड़ी सी स्नाइपर भी रखी हुई थी। अब फिर क्या था, फ़ौरन पुलिस वाले इन दोनों को उठाते हैं। उठाने के बाद अपने इन्वेस्टिगेशन सेंटर पे लाते हैं। वहाँ पे जब पूछताछ करते हैं तो दोनों ज़्यादा देर तक बात घुमाते नहीं और अपना गुनाह सीधा सीधा कबूलते हुए कहते हैं कि ये जो सत्रह साल का लड़का है इसे मैंने स्नाइपर की ट्रेनिंग दी है, उसका बाप मोहम्मद कहता है, और ये बस अपना निशाना पक्का करने के लिए ही लोगों को मार रहा था। पुलिस वाले फिर चौंकते हैं और कहते हैं कि इस निशाना पक्का करके तुमको करना क्या था। तो इसके बाद ये दोनों जो कहानी बताते हैं वो कहानी भी बड़ी चौंकाने वाली थी। दरअसल ये दोनों बताते हैं कि पिछले छः महीने से भले ही पुलिस वालों की जानकारी में सत्रह कत्ल की वाकया सामने आई, ये दोनों कबूलते हैं कि पिछले छः महीने में इन्होंने न जाने कितने लोगों को मारा। सबसे पहले ये जंगलों में रहने वाले लोगों को मारते थे जिनकी न कोई कंप्लेन होती थी ना ही कोई रिपोर्ट होती थी। ये इनको दूर से शूट करते, शूट करके साइलेंसर से शूट करते, साइलेंसर यूज करके शूट करते, शूट करने के बाद गायब हो जाते। न जाने कितने लोगों को वहाँ मार के जब इन्होंने अपना निशाना पक्का कर लिया तो इसके बाद ये फिर शहर की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ भी ये कुछ टाइम को मारते और इनका टारगेट था कि एक दिन में इन्हें पाँच कत्ल करना है, यानी अगर टोटल कैलकुलेट किया जाए तो तीस दिनों में ये डेढ़ सौ कत्ल करते। डेढ़ सौ कत्ल करने के बाद पूरे शहर में अपने नाम की दहशत करवाते, जो कि हो भी गई थी। उसके बाद किसी को भी ये रैंडमली फ़ोन करते और फ़ोन करके अपनी फिरौती मांगते। अब इसके पीछे इन्होंने जो कारण बताया कि इनके पास कोई जॉब नहीं है और इससे सटीक, इससे सरल कोई पैसा कमाने का तरीका इनके पास था नहीं और इससे ये अरबों खरबों कमा सकते थे। यानी ये पहले लोगों को मार मार के दहशत पैदा करते थे और अगर ये दहशत ठीक से हो जाती और ये पकड़े ना जाते तो इसके बाद ये पूरे शहर में किसी को भी फ़ोन करते और जितनी फिरौती की रकम इन्हें चाहिए होती ये मांग लेते। अब पुलिस वाले इनसे पूछते हैं कि अच्छा चलो ठीक है, तुमने जो मारा जैसे मारा, लेकिन जिनको मारा उनको मारने का कोई खास रीज़न था या फिर उनको एम कैसे किया, उन्हीं को क्यों मारा, किसी और को क्यों नहीं मारा? तो इस पर इन्होंने जो जवाब दिया वो जवाब भी बड़ा चौंकाने वाला था। इस पर ये कहते हैं कि इनको मारने का कोई मोटिव नहीं था, कोई कारण नहीं था। उस समय, उस टाइम, उस जगह पे जो भी खड़ा होता, यानी ये सारा ना होती कोई और होता है, उस इलाके में उस टाइम जितने बजे ये जाते थे उस टाइम इन्हें जो मिलता उसको ये मार देते।
यानी किसी पर्टिकुलर इंसान को ये न टारगेट करते थे, बल्कि ये टारगेट करते थे, उस टारगेट पे जो आ जाता था उसे मार देते थे। अब ये बात, ये पूरा वाकया जब पुलिस वाले सुनते हैं, सुनने के बाद फ़ौरन उन्हें गिरफ्तार करते हैं, उनके खिलाफ चार्जशीट फाइल करते हैं, मामला कोर्ट में जाता है, उसके बाद फिर उन्हें सज़ा होती है। और इसी के साथ जो महीनों तक एक शहर में 25-30 किलोमीटर के रेंज में जो 17-18 लोग मारे गए, यानी हर दूसरे दिन एक दो कत्ल हो रहे थे, ये सिलसिला भी रुकता है और उस शहर के लोग, डीसी के शहर के लोग एक बार फिर चैन की सांस लेते हैं। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी। एक ऐसे 17 साल के लड़के की जिसने 17 साल की उम्र में ऑन द रिकॉर्ड 17 कत्ल किए और ऑफ द रिकॉर्ड तो न जाने कितने किए। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई हो तो बस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल को अपना प्यार दीजिएगा। और थोड़ा चीज़ें अस्त व्यस्त हैं लेकिन कहानी का फ्रिक्वेंसी, कहानी का रिदम तो शायद वही रहा होगा। बाकी अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।